सीएम नीतीश कुमार के साथ anand mohan और Lovely Anand की तस्वीर बड़ी ही तेजी से वायरल हो रही है और आगे की स्क्रिप्ट बता रही है। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। खबर बड़ी है, anand mohan और Lovely Anand CM Nitish Kumar से मिले हैं। तस्वीर सामने आई है और तस्वीरें बहुत कुछ बयां कर रही हैं कि आगे क्या कुछ होने जा रहा है, क्योंकि सीट शेयरिंग का फॉर्मूला लगभग तय हो गया है। वैसी स्थिति में कुछ सीटों पर इधर उधर किया जाना है, यानी कुछ जो दूसरे सीट हैं वो दूसरी पार्टियों के जिम्मे दिए जाएंगे। वैसी स्थिति में शिवहर से anand mohan की पत्नी Lovely Anand चुनाव लड़ेंगी। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, शिवहर से anand mohan की पत्नी Lovely Anand चुनाव लड़ सकती हैं, क्योंकि ये शिवहर की सीट जो है वो जेडीयू के खाते में जा रही है। खबर जो सामने आई है कि Lovely Anand और anand mohan की मुलाकात हुई है और CM Nitish Kumar ने anand mohan को आश्वासन दे दिया है। मुलाकात जो हुई है, बात हुई है और उसके बाद ये आश्वासन दे दिया है CM Nitish ने कि शिवहर से Lovely Anand को ही टिकट मिलेगा। यानी शिवहर सीट जो फिलहाल अभी बीजेपी कोटे में है वो जेडीयू कोटे में जा रही है, लगभग लगभग ये तय माना जा रहा है। तो शिवहर की थोड़ा बात कर लेते हैं, आखिर शिवहर का क्या समीकरण रहा है, क्योंकि जिस तरह से अब ये बीजेपी के हाथ से निकलकर जेडीयू में जा रहा है जो शिवहर लोकसभा सीट है, तो शिवहर का क्या कुछ समीकरण है ये जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ से कौन सांसद रहा है। यहाँ से रमा देवी सांसद रही हैं, दिग्गज सांसद हैं और लगातार तीन बार जीत चुकी हैं। वैसी स्थिति में बीजेपी के लिए ये सीट छोड़ना इतना आसान नहीं है। हम आपको बताएं कि बिहार का शिवहर जिला राज्य का सबसे छोटे जिलों में से एक है और ये पहले सीतामढ़ी जिले का अनुमंडल हुआ करता था। उन्नीस सौ चौरानवे में शिवहर को नया जिला बनाया गया और इसी के साथ शिवहर में शिवहर की जो सियासत है वो अब परवान चढ़ने लगी और उसकी चर्चा होने लगी। और आपको बताएं कि बिहार, बिहार की शिवहर लोकसभा क्षेत्र से अभी बीजेपी की रमा देवी सांसद हैं। बृजबिहारी प्रसाद की पत्नी जो दबंग नेता के तौर पर जाने जाते रहे बृजबिहारी प्रसाद, जिनकी हत्या की गई थी और उसके बाद रमा देवी के हाथ में कमान आई थी, तो रमा देवी दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में उन्होंने राष्ट्रीय जनता दल के उम्मीदवार सैयद फैसल अली को हराया था। रमा देवी यहाँ से तीन बार लगातार सांसद हैं, तीन बार से। दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में भी बीजेपी की टिकट से आरजेडी के उम्मीदवार को हराया था और दो हज़ार चौदह में आरजेडी ने यहाँ से अपना उम्मीदवार मोहम्मद अनवारुल हक को बनाया था। दो हज़ार नौ के लोकसभा चुनाव में भी उन्होंने ही जीत दर्ज की थी। तो रमा देवी लगातार तीन चुनावों से जीत हासिल करती चली आ रही हैं। हम बात कर रहे हैं शिवहर की, क्योंकि शिवहर की चर्चा हो रही है और शिवहर में इस बार तस्वीर बदलने जा रही है। हालांकि तस्वीर वो पुरानी भी हो सकती है, क्योंकि जिस तरह से रमा देवी ने तीन बार तो जीत जरूर दर्ज की है शिवहर से, लेकिन इसके पहले anand mohan भी यहां से जीत चुके हैं। जी हां, आपको बताएं कि इस सीट से दो बार सांसद रहे हैं anand mohan, जो काफ़ी तेजी से उनका सियासी उभार हुआ था और उस वक्त जो है anand mohan उन्नीस सौ छियानवे और अंठानवे में इस सीट से दो बार सांसद रह चुके हैं। यानी शिवहर की हम बात कर रहे हैं तो शिवहर के दो बार सांसद रह चुके हैं। anand mohan ने यह चुनाव बिहार पीपुल्स पार्टी के सिंबल पर लड़ा था। अब यह पार्टी अस्तित्व में नहीं है। बाहुबली नेता anand mohan तब चर्चा में आए थे जब उनका नाम गोपालगंज के डीएम जी कृष्णैया की हत्या में आया था। इस हत्या के मामले में बाहुबली नेता anand mohan को जेल की सजा भी हुई। हालांकि अब anand mohan जेल से बाहर आ गए हैं। वैसी स्थिति में एक बार फिर यहाँ का सियासी समीकरण बदल रहा है और एनडीए के अंदर अब ये सीट यानी शिवहर लोकसभा सीट जेडीयू के कोटे में जा रही है और जेडीयू कोटे से Lovely Anand उम्मीदवार बनेंगी, लगभग लगभग ये पक्का हो गया है। और तस्वीरें जो सामने आई हैं सीएम हाउस से निकलकर, वो भी बहुत कुछ बयां कर रही हैं। anand mohan और उनकी पत्नी Lovely Anand को CM Nitish kumar ने भरोसा दे दिया है कि शिवहर लोकसभा सीट से Lovely Anand ही उम्मीदवार होंगी। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।